Welcome to INEXT exam. आज है 19 अप्रैल 2023 और 19 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व विरासत दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पूरे विश्व में मानव सभ्यता से जुड़े ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों के महत्व, उनके अस्तित्व और संभावित खतरों व उनके संरक्षण के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार के विश्व विरासत दिवस की थीम क्या है? इस बार की थीम है हेरिटेज चेंजेस। क्या है? Heritage changes. अभी 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया और 1 अप्रैल को ही उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस मनाया गया। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया। और इस बार के विश्व होम्योपैथी दिवस की थीम क्या थी? One health one family. 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया और 11 अप्रैल को विश्व पार्किंसंस दिवस मनाया गया। 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 14 अप्रैल को विश्व चगास रोग दिवस मनाया गया। 15 अप्रैल को विश्व कला दिवस मनाया गया। 16 अप्रैल को हाथी बचाओ दिवस मनाया गया और 17 अप्रैल को विश्व हीमोफिलिया दिवस मनाया गया। तो अप्रैल में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूएस इंडिया टास्क फोर्स में नामित किया गया है? तो एक इंडो अमेरिकन है नीली बेंदापुड़ी, इनको अभी यूएस इंडिया टास्क फोर्स में नामित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यूएस इंडिया में विश्वविद्यालयों के बीच साझेदारी का विस्तार करने के लिए गठित टास्क फोर्स में अभी नीली बेंदापुड़ी को शामिल किया गया है। ये है नीली बेंदापुड़ी। अब यूएस की बात है तो यूएस के प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। अभी वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार अमेरिका बना है। तापमान वृद्धि में योगदान के मामले में अमेरिका टॉप पर रहा है। भारतीय मूल की मनमीत कोलन अमेरिकी राज्य कनेक्टिकट की सहायक पुलिस प्रमुख बनी है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एप्पल ने भारत में कहां अपना पहला स्टोर लॉन्च किया है? तो अभी एप्पल ने मुंबई में जियो वर्ल्ड ड्राइव मॉल में अपना पहला स्टोर लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये एप्पल का इंडिया में पहला स्टोर है जो मुंबई में खुला है। अभी दूसरा 20 अप्रैल को नई दिल्ली के साकेत में खुलेगा। अब ये एप्पल का स्टोर है और मुंबई में खुला है, तो मुंबई में काला घोड़ा कला उत्सव भी मनाया गया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने wheels on web platform launch किया है? तो टोयोटा ने अभी wheels on web platform launch किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये एक ऑनलाइन रिटेल सेल्स प्लेटफॉर्म है जिसे टोयोटा ने लॉन्च किया है। इसमें क्या है, अगर आपको टोयोटा की कोई गाड़ी परचेज करनी है तो आप ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हो और बुकिंग से लेकर डिलीवरी तक का सारा प्रोसेस आपको व्हाट्सएप पर अपडेट के रूप में मिलता रहेगा। तो व्हील्स ऑन वेब ये टोयोटा ने अपनी रिटेल सेल्स प्लेटफॉर्म लॉन्च की है। अच्छा, टोयोटा कहाँ की कंपनी है? ये टोयोटा जापान की कंपनी है। और ये जो व्हील्स ऑन वेब प्लेटफॉर्म है ये कहाँ लॉन्च किया है? ये बेंगलुरु में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्राजील पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में नित्या ने कौन सा पदक जीता है? तो ब्राजील पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में अभी नित्या ने स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है नित्या, इन्होंने अभी ब्राजील पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना है? तो अभी सीरिया दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नार्को स्टेट का क्या मतलब है? जो सीरिया की इकोनॉमी है वो पूरी की पूरी इकोनॉमी नशे के एक्सपोर्ट पर बेस्ड है, यानी कि नशे से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती है उनके निर्यात से जो पैसा आता है, जो अमाउंट आता है, उस पर सीरिया की इकोनॉमी बेस्ड है। तो दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट सीरिया बन गया है। अब सीरिया बना है तो ये है मैप में सीरिया। सीरिया की कैपिटल क्या है? दमस्कस। सीरिया की करेंसी क्या है? सीरियन पाउंड। और सीरिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? बशर अल असद। कौन है? बशर अल असद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश वित्तीय ढांचे में सुधार पर राष्ट्रमंडल समूह की अध्यक्षता करेगा? तो अभी अपना देश भारत वित्तीय ढांचे में सुधार पर राष्ट्रमंडल समूह की अध्यक्षता करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब इंडिया करेगा तो अभी डीजीसीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज्यादा महिला पायलट इंडिया में है। एरिक गारसेटी इंडिया में अमेरिका की एम्बेसडर नियुक्त हुई हैं। अभी अभ्यास ला परोस के तीसरे संस्करण का आयोजन भारत में किया गया और एस I P R I की रिपोर्ट के अनुसार 2018 से 22 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर अपना देश भारत बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इस्पात मंत्रालय कहाँ एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और सम्मेलन भारत इस्पात 2023 का आयोजन करेगा? तो इस्पात मंत्रालय भारत इस्पात 2023 का आयोजन अभी मुंबई में करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में कहाँ पीएम मित्रा पार्क की शुरुआत की जाएगी? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ और हरदोई, इन दो जगहों पर पीएम मित्रा पार्क की शुरुआत की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। पीएम मित्रा पार्क ये एक मेगा टेक्सटाइल पार्क होगा जिसमें एक लाख लोगों को डायरेक्ट और दो लाख लोगों को इनडायरेक्ट वे में रोजगार मिलेगा। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अच्छा, अभी उत्तर प्रदेश के सुहेलवा अभ्यारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफ प्रमाण दर्ज किया गया। उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र बना है। और उत्तर प्रदेश सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए पहली बार जल बजट अपनाया है? तो ये केरल ने अपनाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब केरल, तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। अभी सबसे बेहतर रखरखाव वाला tiger reserve Periyar tiger reserve घोषित किया गया। एनजीटी ने रामसर स्थलों की सुरक्षा में विफल रहने पर केरल पर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया और केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योति से एम टी वासुदेवन नायर को सम्मानित किया गया। अच्छा, केरल में अनाईमुड़ी सोलर नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोलर नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है और पम्बड़म सोलर नेशनल पार्क है। केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया? तो अभी राज सुब्रमण्यम को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये है फेडेक्स कंपनी के सीईओ राज सुब्रमण्यम। ये एक इंडो अमेरिकन है और इनको अभी प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया। अच्छा, अभी फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब नंदिनी गुप्ता ने जीता है, ये राजस्थान की है। कुमार मंगलम बिरला को business leader of the decade पुरस्कार मिला है। नीलेश सांबरे ने मराठा उद्योग रत्न 2023 पुरस्कार जीता है। सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार सी आर राव ने जीता और फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से किरण नादर को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तवांग में नए मठ का उद्घाटन किसने किया है? तो अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू ने तवांग जिले में एक नए मठ का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने अरुणाचल प्रदेश के किबिथू में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अरुणाचल प्रदेश में सियोल पुल का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री मोदी ने डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन ईटानगर में किया और अरुणाचल प्रदेश ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कर्नाटक बैंक ने किसे अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है? तो कर्नाटक बैंक ने अभी शेखर राव को अंतरिम सीईओ अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है।
अब कर्नाटक बैंक, कर्नाटक बैंक की स्थापना कब हुई? 1924 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मंगलौर में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? महाबलेश्वर एमएस। कौन है? महाबलेश्वर एमएस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी जस्टिस तरलोक सिंह चौहान को हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस तरलोक सिंह चौहान और इन्हीं को हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश अपॉइंट किया गया। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। और हिमाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? शिव प्रताप शुक्ला। अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने डेयरी किसानों का समर्थन करने के लिए संजीवनी परियोजना शुरू की है। हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपियन जीआई टैग मिला है। ऑर्गेनाइज्ड लिकोरिस यानी कि मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है और थिर गंगा नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मेलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो अभी उत्साह पटनायक को मेलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और लेखक उत्साह पटनायक, इनको अभी मेलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में असाधारण योगदान देने के लिए ये मेलकम आदिशेषिया पुरस्कार मिलता है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में सांख्यिकी और कार्यान्वयन मंत्रालय के अनुसार फाइनेंस ईयर 2023 में किस राज्य ने एमपीलेट्स फंड का सबसे अच्छा उपयोग किया है? तो इसका उपयोग गुजरात ने सबसे अच्छा किया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का संस्थापक सदस्य बना है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh आरसी I N D R E S H R C. Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.